Hello champions, welcome back on Adda247 class 9 and 10 YouTube channel. तो साइंस का लाइव सेशन लेकर मैं राघवेंद्र सिंह आप सभी बच्चों के सामने आ चुका हूं और आज हम करेंगे लाइट चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व। वो क्वेश्चन जो cbse board exam में पूछे जा चुके हैं आज के कई साल पहले, है ना, उन क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे और खुद को एसेस करेंगे कि हमें कितना आता है। लाइट चैप्टर हमने पहले पढ़ा है, दिवाली के पहले आप लोगों ने पढ़ा होगा, मुझसे पढ़ा होगा, क्वेश्चन भी प्रैक्टिस की होगी, लेकिन याद कितना है। मैंने बोला था कि दिवाली बीत चुकी है, अब जाग जाओ, पुराना जो कुछ है उसे रिवाइज भी करो और आगे का पढ़ते भी रहो। तो कल मैंने आपको कार्बन कंपाउंड्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराए और आज लाइट पे कराऊंगा, है ना। तो सभी बच्चों का स्वागत है, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। सृष्टि कुमार, सृष्टि कुमारी हेलो बेटा, कुशल सिंह हेलो, और ये अंशी हेलो बेटा, भरत हेलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आप सभी बच्चों का स्वागत है। तो क्या आप लोग रेडी हो? गोपाल यादव हेलो बेटा। तो स्टार्ट करें सेशन। लाइट चैप्टर को रिकॉल करो, है ना, जो बेसिक है, जो कंसेप्ट है, उससे अगर आपको याद है तो क्वेश्चन बनेंगे। तो क्वेश्चन की रिवीजन, कंसेप्ट का रिवीजन, सब कुछ होगा। बहुत बढ़िया। अनुज हेलो बेटा, good evening. Sahitya Kumar good evening, बहुत बढ़िया। अंकुश वर्मा हेलो। तो स्टार्ट करें, चलो स्टार्ट करते हैं। अब देखो, ध्यान से देखो, मैंने क्वेश्चन के सामने मार्क भी लिखा है, यानी previous year cbse board exam में ये क्वेश्चन कितने मार्क्स का पूछा था वो भी मैंने लिखा है। तो आपको भी उस हिसाब से सोचना है कि देखो 1 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आएंगे, है ना, तो वो भी मैंने रखे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, आप आंसर दो, बताओ क्या होगा आंसर। क्वेश्चन फर्स्ट, एक स्फेरिकल मिरर है और एक थिन स्फेरिकल लेंस है। स्फेरिकल मिरर कौन सा है नहीं पता, स्फेरिकल लेंस कौन सा है नहीं पता, लेकिन उसका फोकल लेंथ दे रखा है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो वो मिरर और लेंस किस टाइप का है, क्या होगा आंसर? अफान अहमद ने बी ऑप्शन दिया है, अनुज कह रहे हैं बी, साहित्य कुमार ने बी कहा है, शुभम भी कह रहे हैं बी। तो देखो बहुत आसान है, बहुत आसान, आप लोगों ने ये चीज पकड़ ली होगी, कंसेप्ट यहां छुपा है, है ना। जिन जिन बच्चों का आंसर सही है उनका चालान नहीं कटेगा और जिनका गलत है चालान कट जाएगा। गाड़ी साइड में ले लेना, है ना, आगे नहीं बढ़ने दूंगा। क्लियर? अरे फोकल लेंथ माइनस में होता है किसका? कॉनकेव मिरर का और कॉनकेव लेंस का।
है ना। हमेशा कॉनकेव मिरर और कॉनकेव लेंस के केस में फोकल लेंथ क्या होती है, माइनस होती है। तो यहाँ फोकल लेंथ माइनस पंद्रह सेंटीमीटर दिया है, इसका मतलब कि मिरर भी कॉनकेव और लेंस भी कॉनकेव, और दोनों कॉनकेव, इसका मतलब कौन सा ऑप्शन जाएगा, बी जाएगा। हो गया सही। चालान कटा तो साइड ले लो गाड़ी, चालान नहीं कटा है तो सीधे आगे बढ़ते हैं, है कि नहीं? अभी नहीं कटा सर, बहुत बढ़िया। हिमांशु कह रहे हैं बी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Focal length is negative, that's why B. बहुत बढ़िया साहित कुमार। हाँ, अगर यही फोकल लेंथ प्लस फिफ्टीन होती तो, तो आपका मिरर भी कॉन्वेक्स होता, लेंस भी कॉन्वेक्स होता, तब उस केस में आंसर क्या जाता, ए। लेकिन आपने कंसेप्ट बढ़िया से पढ़ा है, क्यों ऐसा माइनस और प्लस होता है ये भी मैंने बताया है, तो बिल्कुल घबराने की बात नहीं। नहीं कटा सर, रास्ते पर जा रहे हैं, बहुत बढ़िया। कितना का चालान कटेगा बेटा? चालान पैसे में नहीं कटेगा, नंबर में कटेगा। जितना गलत करोगे बोर्ड एग्जाम में नंबर उतना ही कम आएंगे। तो जहां 90% था वहां 70% पे रह जाओगे, इसीलिए चालान ना कटे, ध्यान रखो। अगले क्वेश्चन पे आगे चले। बहुत बढ़िया, आप लोगों ने पहला क्वेश्चन बिल्कुल सही दिया। अगला क्वेश्चन भी बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, 1 मार्क का है। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। The image formed by concave mirror is observe to be real, inverted and larger than object. तो ऑब्जेक्ट कहां प्लेस किया गया है? अब जरा इमेज इमेजिन करो, मैंने आपको 6 केस पढ़ाए हैं। कॉनकेव मिरर में जो इमेज फॉर्मेशन है उसके 6 केस पढ़ाए हैं। एक बार ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे रहता है, एक बार बियॉन्ड सी रहता है, एक बार सी पे रहता है, एक बार सी और एफ के बीच में रहता है, फिर एफ पे रहता है और फिर पोल और एफ के बीच में रहता है। तो कब होगा कि रियल, इन्वर्टेड और लार्जर इमेज बने? ऐसा कब होगा? इन्फिनिटी पे तो ऑब्जेक्ट कहां बनता है? फोकस पे बनता है। रियल बनता है, इन्वर्टेड बनता है, लेकिन बहुत छोटा बनता है। तो इन्फिनिटी तो आंसर नहीं होगा, है ना? इन्फिनिटी तो आंसर नहीं होगा। और जब पोल और फोकस के बीच में बनता है तो इमेज तो वर्चुअल बनती है, क्योंकि सिर्फ एक ही केस है जब कॉनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है, और वो केस है तब जब ऑब्जेक्ट कहां रखा जाए, पोल और फोकस के बीच में। तो फिर रियल इमेज तो नहीं बनेगी, क्योंकि उस केस में वर्चुअल इमेज बनेगी। हमको क्या पूछा है, रियल बननी चाहिए, इन्वर्टेड बननी चाहिए। तो ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में नहीं रख सकते, तो बी भी ऑप्शन गलत।
सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखेंगे अगर ऑब्जेक्ट तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगी, रियल, इन्वर्टेड और सेम साइज की बनेगी। हमको इमेज ऑब्जेक्ट से बड़ी चाहिए, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा डी। जब हम ऑब्जेक्ट को सेंटर और फोकस के बीच में रखेंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, तो जो इमेज बनेगी वो रियल होगी, इन्वर्टेड होगी और ऑब्जेक्ट के साइज के कंपैरिजन में बड़ी होगी, यानी लार्जर होगी। तो हमारा आंसर क्या जाएगा? डी जाएगा। किसका किसका चालान कटा? किसका किसका चालान कटा बताओ? चालान कटा ना, बढ़िया क्वेश्चन था। अरे हमने पढ़ा है ना कि ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखेंगे तो इमेज कहां बनेगी? फोकस पे, रियल, इन्वर्टेड, लेकिन बहुत छोटी, डिमिनिश्ड। ठीक है, जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखते हैं तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बन जाती है, लेकिन सेम साइज की। जब पोल और फोकस के बीच में रखोगे तो, तो रियल बनेगा ही नहीं, वर्चुअल इमेज बनती है। सिर्फ यही एक केस है जहां वर्चुअल इमेज बनती है। तो हमको रियल भी चाहिए, इन्वर्टेड भी चाहिए और इमेज का साइज ऑब्जेक्ट से बड़ा भी होना चाहिए, है ना, एनलार्ज, हाईली एनलार्ज नहीं, एनलार्ज। तो वो केस यही है कि जब आप सी और एफ के बीच में रखो। कट गया, हिमांशु कह रहे हैं सर मेरा चालान कट गया। कोई बात नहीं, ना कटे तो इसके लिए कंसेप्ट को पकड़ के चलो। बात समझ में आ गई? तो कॉनकेव मिरर हमेशा रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है, सिर्फ एक ही केस है जब वो वर्चुअल इमेज बनाता है, और वो केस ये है कि ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो, पोल और फोकस के बीच में, तब वर्चुअल इमेज बनाता है, नहीं तो कॉनकेव मिरर हमेशा रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है। ठीक है, निशु कुमारी कह रहे हैं सर बच गए, हिमांशु मौर्य कह रहे हैं कट गया, अनुज कह रहे हैं सर क्लियर है, नेक्स्ट, बहुत बढ़िया। सर पुलिस नहीं है चालान काटने वाला, अफान अहमद कह रहे हैं अरे पुलिस मैं ही तो हूं, मैं ही तो हूं जो चालान काटेगा आपका अगर आप गलत करोगे तो। तो इसीलिए ध्यान से अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत बढ़िया, बेहतरीन, मजा आ रहा है। चालान कटेगा कि नहीं कटेगा मैं देख रहा हूं, आप बताना। Next question, name the part of lens through which a ray of light passes without suffering any deviation. एक मार्क का है, क्योंकि आपके सैंपल पेपर में भी आपने देखा होगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी सीबीएसई ने डाल रखा है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनेंगे, हर चैप्टर से बन सकते हैं। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, देखते हैं।
Anuj, Nishu Kumari, CBSE educator, Sahitya Kumar, क्या होगा आंसर? विदाउट एनी डेविएशन। पढ़ाया था आपको कि अगर इन पैरेलल लाइट रेज हैं तो लेंस से रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास होती है, यानी डेविएशन हो गया है ना, तो फोकस तो होगा नहीं। क्लियर? क्या नहीं होगा? फोकस नहीं होगा। इन्फिनिटी से आएंगी तो डेविएशन होगा। क्लियर? लेकिन ऑप्टिकल सेंटर, ये देखो जरा आप ध्यान से देखो, ऑप्टिकल सेंटर, अगर ये लेंस है तो लेंस का जो सेंटर होता है वो ऑप्टिकल सेंटर होता है, और ऑप्टिकल सेंटर से जो भी लाइट रेज पास होती हैं वो सीधे पास हो जाती हैं विदाउट एनी डेविएशन, है ना। तो यहां मैं क्या कहूं, नो डेविएशन। ठीक है, ऑप्टिकल सेंटर से पास होंगी तो बिना डेविएशन के, तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्टिकल सेंटर। बी, बी बिल्कुल सही। अब बताओ कितनों का चालान कटा, अब बताओ कितनों का चालान कटा। लास्ट में काउंट करेंगे है ना कि कितने चालान कटे, एक दो चार पांच, तो काउंट करके रखना, जितने क्वेश्चन गलत हुए उतना चालान कटा है आपका, ये ध्यान रखना। ऑप्टिकल सेंटर होगा, हाँ ऑप्टिकल सेंटर होगा, option B is the right answer. ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन तीन मार्क्स का है, तो लंबा है, आपको लिखना पड़ेगा। तो बताओ क्या होगा? Refractive index of water with respect to air is 1.33 and that of diamond is 2.42. In which medium does the light move faster, water और डायमंड? तो पहले पार्ट का आंसर क्या होगा बताओ, पहले पार्ट का आंसर क्या होगा? अच्छा आप बताओ, लाइट की स्पीड एयर में ज्यादा होती है कि वाटर में, पहले ये बताओ। तो मैंने एक कंसेप्ट पढ़ाया था कि मीडियम जितना डेंस होता जाता है लाइट की स्पीड उतनी कम होती जाती है, और मीडियम डेंस है कि नहीं डेंस है ये पता चलता है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू से। तो जिस मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू जितनी अधिक होगी वो मीडियम उतना ही डेंस होगा और उसमें लाइट की वेलोसिटी या स्पीड उतनी कम होगी।
है ना। तो यहाँ पूछा है कि किस मीडियम में लाइट तेजी से मूव करेगा, फास्टर मूव करेगा, मतलब किस मीडियम में लाइट की स्पीड ज़्यादा होगी। उस मीडियम में जिसकी डेंसिटी कम है, मतलब उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो, तो वो किसका कम है, वाटर का कि डायमंड का? वाटर का, है ना। वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है एज कंपैरिजन टू डायमंड, तो इसका मतलब वाटर में लाइट की स्पीड ज़्यादा होगी, डायमंड में लाइट की स्पीड कम होगी। तो ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो लाइट हम क्या लिखेंगे, light will move faster in water because, क्यों? बिकॉज ये लिखना पड़ेगा reason, because the refractive index, refractive index of water is less than diamond, है ना, is less than diamond, so water is optically, water is optically rarer medium as comparison to diamond. Diamond के कंपैरिजन में ये रेयरर मीडियम है, कम डेंस मीडियम है, क्योंकि इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू कम है, तो इसीलिए लाइट फास्टर मूव करेगी। ये पहले पार्ट का आंसर हो गया, है ना। अब बात करें सेकंड पार्ट की, what is the refractive index of diamond with respect to water. Diamond का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर के रेस्पेक्ट में क्या होगा? सेकंड पार्ट का आंसर बताओ। Refractive index of diamond with respect to water क्या होगा? सॉल्व करो, बताओ आंसर क्या होगा। मुझे आंसर चाहिए, देखते हैं कितने लोगों का चालान कटेगा। क्लियर? बताइए क्या होगा, क्या करेंगे, क्या करेंगे? बहुत सिंपल है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका पूछा है? डायमंड का ना, किसके रेस्पेक्ट में? वाटर के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो यहां मतलब हमको सिंपली कर देना है refractive index of diamond divided by refractive index of water. Clear? तो यहां अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स Refractive index of diamond with respect to water, ये डी डब्ल्यू का मतलब क्या है? Refractive index of diamond with respect to water, ये हो जाएगा आपका 2.42 अपॉन 1.33 और इसको सॉल्व करोगे और आपका आंसर क्या आएगा, सॉल्व कर लेते हैं। 2.42 डिवाइडेड बाई 1.33 और ये आपका आ जाएगा 1.8, 1.8 आ जाएगा। ठीक है, क्लियर, 1.8 आ जाएगा। क्लियर, तो ये रहा आंसर। अगले क्वेश्चन पे चले। चालान कटा कि नहीं चला? चालान कटा क्या? कितने बच्चों का चालान कटा जरा बताओ तो। बेटा कम कटे, कम कटे तो ज्यादा भला है ना। बिल्कुल आगे चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बढ़िया कर रहे हो आप लोग, बढ़िया कर रहे हो, बस कुछ और इंप्रूवमेंट की जरूरत है, थोड़ा बहुत और इंप्रूवमेंट की जरूरत है। जिसका पूछा जाए जिसके रेस्पेक्ट में, जैसे डायमंड का वाटर के रेस्पेक्ट में पूछा है तो डायमंड का refractive index, absolute refractive index की वैल्यू ऊपर, और जिसके रेस्पेक्ट में पूछा जाए उस मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू नीचे। सर नहीं कटा, बहुत बढ़िया, सभी बच्चे कह रहे हैं सर कटा नहीं कटा नहीं कटा कटा, बड़ा कंपटीशन चल रहा है, है ना। तो अच्छी चीज़ है, कंपटीशन बनी रहे। तो आपके 3 मार्क्स से क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए हैं। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन, आप देखो वैरायटी देखो कितनी खास बात है कि क्वेश्चन में वैरायटी कितनी अच्छी है। तो ये वैरायटी आपको मिलेगी जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे। चलो ये सैंपल पेपर का क्वेश्चन है, करो solve. Which diagram shows image formation of an object on a screen by converging lens. अब हमने पढ़ा है कन्वर्जिंग लेंस किसे कहते हैं, तो सही रे डायग्राम कौन सा है जो इमेज फॉर्मेशन को दिखा रहा है? ए बी सी डी क्या होगा बताओ बताओ बताओ, देखते हैं किसका कटेगा यहां किसका नहीं कटेगा। चालान कट जाएगा गलत अगर आंसर दिया तो। मैं वो गन लेकर बैठा हूं जो स्पीड मेजर करती है, पुलिस वालों के पास वो इंस्ट्रूमेंट होता है ना, ऐसे बंदूक जैसे होता है, गाड़ी आ रही है उसके तरफ एम किया, गाड़ी की स्पीड उस पर आ जाती है और लिमिट से ज्यादा है तो चालान कट जाता है। बताओ क्या होगा? Which diagram shows image formation, मतलब सही डायग्राम कौन सा है? अनुज पाल, हेलो बेटा, कैसे हो अनुज? अनुज पाल हेलो बेटा। I S राज कह रहे हैं बी।
क्या होगा आंसर? क्या होगा आंसर? डी तो गलत है, ये तो फुली फुली गलत है। फुली गलत क्यों है? यहां से ये लाइट ऐसे आकर ऐसे कैसे चली जाएगी? ये तो गलत है ना। अब देखो ये लाइट पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के, तो उसको कहां से पास होना चाहिए था? फोकस से। जबकि ये क्या है? फोकल लेंथ इंटू टू है, यानी डबल फोकस है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है ये। तो जो पैरेलल वाली है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से थोड़ी फोकस से पास होती है, तो यहाँ सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर दिया है। तो एक गलती यहाँ ये है। दूसरी गलती देखो, जो light ray centre of curvature से पास हो, सॉरी ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी तो विदाउट डेविएशन सीधी चली जानी चाहिए ना, जबकि ये सीधी कहाँ गई, तो इसीलिए ए गलत है। बी भी गलत है। क्यों सर? तो बी इसलिए गलत है कि आप ये देख रहे हो ये पैरेलल लाइट रे, ठीक है, कन्वर्जिंग के बाद कहां से पास होना चाहिए? फोकस से। और ये कहां से पास हो रही है? टू इंटू फोकल लेंथ, तो दो डबल फोकल लेंथ यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है, तो गलत हो गया ना, ठीक है। तो इसका सही आंसर है सी। सी क्यों? क्योंकि देखो पैरेलल लाइट रे रिफ्रैक्शन के बाद कहां से पास हो रहा है, ये आपको लेंथ दे रखा है फोकल लेंथ, इसका मतलब ये पॉइंट कौन सा हुआ? फोकस हुआ। तो पैरेलल लाइट रे फोकस से पास होता है, ठीक है। और जो ऑप्टिकल सेंटर से पास होगा वो सीधे पास हो जाएगा। तो ये दोनों रे डायग्राम सही है, इसका मतलब सही ऑप्शन क्या होगा? सी होगा। बढ़िया क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था कि नहीं? तो यहाँ आपको देखना था, यहाँ two into focal length, focal length मतलब फिर कौन सा पॉइंट हो जाएगा? फोकस। अगर आपको बोला है कि ये पॉइंट और ये दो पॉइंट के बीच की जो दूरी है वो फोकल लेंथ है, तो अगर ये ऑप्टिकल सेंटर होगा तो ये पॉइंट फोकस होगा, तभी तो बीच की दूरी फोकल लेंथ होगी। और यहाँ two into focal length, two into focal length, मतलब वो पॉइंट कहाँ कौन सा हो गया जहां से लाइट रे गुजर रही है, वो पॉइंट सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, ठीक है। तो ये आपको मैंने रूल बताया था, हाँ थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा होगा, लेकिन ये आपका सैंपल पेपर का क्वेश्चन है, मैं बता देता हूं कहां मिलेगा। पिछले साल टर्म वन का आप सैंपल पेपर उठा के देख लीजिए सीबीएसई में, उसमें एक क्वेश्चन है।
ठीक है, बात समझ में आई? सी क्यों सही है? सी इसलिए सही है क्योंकि आप यहां देख रहे हो कि जो पैरेलल लाइट रे है वो रिफ्रैक्शन, ये लेंस है ना, तो लेंस से लाइट का क्या होता है? रिफ्रैक्शन। तो जो पैरेलल लाइट रे है वो रिफ्रैक्शन के बाद कहां से पास होनी चाहिए? पैरेलल लाइट रे पास होनी चाहिए फोकस से, है ना, यही तो कह रहा है, फोकस से पास होनी चाहिए। तो ये आपका डिस्टेंस कितना दिया, फोकल लेंथ, मतलब ये पॉइंट फोकस ही तो है, तो सही तो पास हो रही है। और ये देखो ऑप्टिकल सेंटर से सीधी पास हो जाएगी, तो ये दोनों रे डायग्राम सही बनाया है, इसलिए सी आंसर होगा। बात समझ में आई कि नहीं? बढ़िया क्वेश्चन था ना। तो आपको रूल भी याद होने चाहिए, रूल याद होने चाहिए। मैंने पढ़ाए हैं कि इमेज फॉर्मेशन करते समय जब कोई लेंस इमेज बनाता है तो उस इमेज को बनाने के तीन रूल पढ़ाए थे कि पैरेलल है तो फोकस से पास होगा, फोकस से लाइट आ रही है तो रिफ्रैक्शन के बाद लेंस से रिफ्रैक्शन के बाद वो पैरेलल हो जाएगी, और जो ऑप्टिकल सेंटर से गुजर रही है वो सीधी पास हो जाएगी विदाउट एनी डेविएशन। ये तीन रूल पढ़ाए थे। चलो अगला क्वेश्चन, ये देखो, ये बताया था कि पैरेलल है, ये आपका प्रिंसिपल, ये प्रिंसिपल एक्सिस, उसके पैरेलल है लाइट रे, तो रिफ्रैक्शन के बाद कहां से पास होगी? फोकल लेंथ से। तो फिर ये जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है ये फोकल लेंथ ही तो हुई, जबकि वहां ए और बी ऑप्शन में ये टू इंटू फोकल लेंथ दिया था, तो तो गलत हो गया। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एक मार्क का क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो। और यहां आपको छोटे छोटे ब्लॉक दिखाई नहीं दे रहे हैं, मैं आपको बना देता हूं, ठीक है। ये एक डब्बा, ये एक डब्बा, ये एक डब्बा, ठीक है। और ऐसा एक स्मॉल बॉक्स कितने सेंटीमीटर का है? वन सेंटीमीटर का है। ये वन सेंटीमीटर, ये वन सेंटीमीटर, ये वन सेंटीमीटर, वन वन वन, ऐसा है कुछ, ठीक है। तो examine the above figure and state which of the following option is current is correct. One small box in the figure is equal to one centimetre. तो ये कॉनकेव मिरर है, कौन सा मिरर है? Concave mirror. और इस कॉनकेव मिरर के सामने सेंटर ऑफ कर्वेचर पे एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है। तो ऑब्जेक्ट की जो हाइट है वो बताई गई है, लेकिन इनडायरेक्टली बताई गई है। तो बोला यह गया है कि एक बॉक्स की जो हाइट है वो वन सेंटीमीटर है। तो यहाँ ये जो ऑब्जेक्ट है वो कितने बॉक्स के बराबर है? तीन बॉक्स के बराबर। तो हाइट कितनी हो जाएगी? Three centimetre.
ये हाइट कितनी हो जाएगी? थ्री सेंटीमीटर, है ना? क्लियर? अब आपको एग्जामिन करना, बताना है कि मिरर का फोकल लेंथ कितना होगा और वो मैग्निफिकेशन कितना प्रोड्यूस करेगी, बताओ। अब आप ये देखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो फोकल लेंथ क्या होता है? फोकल लेंथ होता है फोकस और फोकल लेंथ क्या होता है? फोकस और पोल के बीच की डिस्टेंस, है ना? तो फोकस और पोल के बीच की डिस्टेंस कितनी आ रही है? कितने बॉक्स नजर आ रहे हैं? तीन बॉक्स। आपने क्या देखा? फोकस और पोल के बीच में कितने बॉक्स नजर आ रहे हैं? तीन बॉक्स, वन टू थ्री, और हर बॉक्स वन सेंटीमीटर लंबा है। तो फोकस और पोल के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई? तीन सेंटीमीटर, और यही आपका फोकल लेंथ है। लेकिन क्योंकि कॉन्केव मिरर है तो जो फोकल लेंथ होगी वो माइनस में होगी। तो एक बात तो ये पता चल गई कि फोकल लेंथ कितनी होनी चाहिए, माइनस थ्री सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। अब एक और ये भी चीज है कि जब सी पर कॉन्केव मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को जब हम सी पे रखते हैं तो इमेज भी कहाँ बनती है? सी पे बनती है और बराबर साइज की बनती है। ये आपने पढ़ा है कि नहीं? बिल्कुल पढ़ा है। तो यहाँ इस केस में ऑब्जेक्ट कहाँ बनेगा? ऑब्जेक्ट सी पर बनेगा, ऐसा बनेगा। ऑब्जेक्ट की इमेज ऐसी बनेगी। ये ऑब्जेक्ट है तो उसकी इमेज भी कहाँ बनेगी? सी पे बनेगी। अब क्योंकि इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रही है तो जब अब इस इमेज की हाइट निकालेंगे एच डैश, तो ये क्या आएगा? माइनस में आएगा कि प्लस में आएगा? Height of image H dash क्या आएगा? माइनस में आएगा। और height of object, object principal axis के ऊपर है, तो ये जो हमने साइन, साइन पढ़े हैं, तो ऊपर जो भी डिस्टेंस मेजर करते हैं प्रिंसिपल एक्सिस के वो पॉजिटिव होता है, नीचे जो भी मेजर करते हैं वो माइनस होता है। तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट यानी एच किस में? प्लस में, हाइट ऑफ इमेज माइनस में, है ना।
तो जब मैग्निफिकेशन लिखेंगे तो क्या लिखते हैं, एच डैश अपॉन एच। तो ये अगर माइनस में है और ये अगर प्लस में है तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू किस में आएगी, प्लस में आएगी कि माइनस में आएगी? माइनस में आएगी, है ना। और क्योंकि ये दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है तो ये दोनों कट जाएंगे, तो ये आएगा माइनस वन। तो focal length minus three, magnification minus one. तो ये आपका आंसर कौन सा है? ये आपका आंसर बी है, बी आंसर होगा, है ना, बी आंसर होगा। बात समझ में आ गई? हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, अब हाइट कहां से मेजर कर रहे हैं? प्रिंसिपल एक्सिस से। तो प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर जो भी डिस्टेंस मेजर करोगे प्लस, और इमेज नीचे बन रहा है तो नीचे प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जो भी डिस्टेंस मेजर करेंगे वो माइनस। तो हाइट ऑफ इमेज माइनस में आएगी और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट प्लस में आएगी। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है? Ratio of height of image upon height of object. तो हाइट ये दोनों मैग्नीट्यूड में बराबर हैं, लेकिन इसका साइन माइनस है, इसका साइन प्लस है, तो ये माइनस वन आएगा, है कि नहीं? स्वप्निल पटेल पूछ रहे हैं सर बहुत बट कुछ कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन में, कुछ कंफ्यूजन हो तो पूछ लो। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूले होते हैं, चाहे आप ratio of height of image upon height of object समझ लो, चाहे माइनस we by you समझ लो। सर सेम साइज होता है तो प्लस होना चाहिए, नहीं नहीं बेटा, प्लस क्यों होगा, है ना। आप चाहे किसी भी तरीके से, साइज सेम है ना, मैग्नीट्यूड सेम है, मतलब अगर ये प्लस थ्री सेंटीमीटर है तो इमेज माइनस थ्री सेंटीमीटर, दोनों की हाइट मैग्नीट्यूड में बराबर है। देखो ये प्लस थ्री सेंटीमीटर, ये माइनस थ्री सेंटीमीटर। माइनस क्यों? क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जो भी डिस्टेंस मेजर करोगे वो माइनस लेते हैं। तो हाइट इमेज कहां बन रही है? प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रही है ना, तो ये हाइट माइनस थ्री लेंगे कि प्लस थ्री? माइनस थ्री लेंगे। और ऑब्जेक्ट की हाइट ऊपर है प्रिंसिपल एक्सिस के, तो उसे प्लस में लेंगे। तो जब हम रेशियो निकालेंगे तो इमेज की हाइट माइनस थ्री और ऑब्जेक्ट की हाइट प्लस थ्री, तो प्लस वो माइनस माइनस आ जाएगा और थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, वन हो जाएगा। आ गया आंसर, क्लियर?
हाँ बिल्कुल साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग बढ़िया क्वेश्चन है। चलो अगले क्वेश्चन पे देखो, ये चीज है, है ना, यही कंडीशन है। कॉनकेव मिरर में सेम साइज का इमेज तभी बनता है जब ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखो, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही इमेज बनती है, लेकिन नीचे प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे, और रियल और इन्वर्टेड इमेज मिलती है और सेम साइज की मिलती है। चलो अगला question, the angle of incidence from air to glass at point O on this hemispherical glass slab is, angle of incidence बताना है। देखते हैं किसका चालान कटता है किसका नहीं कटता है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अरे जल्दी, कहां जाने की जल्दी है बताओ। अवनी अवस्थी कह रहे हैं sir I want to take course. Avani ji आप जाइए ADDA247 App पर और वहां स्कूल सेगमेंट के ट्वेल्व में जाकर class 10th के निश्चय 2.0 बैच में इनरोल कीजिए और कोर्स परचेज करते समय मेरा कोड यूज कर लीजिए डिस्काउंट के लिए, और वो कोड है Y six two one S, Y capital Y six two one capital S, ठीक है। तो ये आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। बताओ क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। मैं यहाँ कोड लिख देता हूं निश्चय 2.0 के लिए, ये है कोड। अगर ये कोड अप्लाई करोगे तो 17% डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा दूसरा कोड अप्लाई करोगे तो वहाँ 15% करेगा मिलेगा डिस्काउंट। तो मेरे कोड से 2% एक्स्ट्रा मिलेगा आपको। आंसर क्या है? 45 डिग्री। यहां नहीं पूछा है, यहां पूछा है। ये पॉइंट है, है ना, पॉइंट ओ पे पूछा है, ये पॉइंट है। तो आप क्या देख रहे हो, यहां लाइट ऐसे एंटर नहीं कर रही है, ऐसे एंटर करती तो नॉर्मल ऐसे होता, तो ये एंगल कुछ ना कुछ होता, लेकिन इसको कम करते जाओ, कम करते करते करते, अगर लाइट ऐसे ही एंटर करे नॉर्मल के अलोंग, मतलब परपेंडिकुलर, तो ये सीधी पास हो जाएगी विदाउट एनी रिफ्रैक्शन, है ना। तो यहां आप क्या देख रहे हो कि नॉर्मल के साथ इस लाइट रे ने, इंसिडेंट रे ने कितना एंगल बनाया, जीरो डिग्री बनाया। आंसर जीरो डिग्री होगा, जीरो डिग्री होगा, है ना भाई। यहां ऐसे भी हो सकता था, यहां ऐसे भी हो सकता था। मान लो ये 60 डिग्री, ये 30 डिग्री, इसे कम करते जाओ, ये 20 डिग्री, 10 डिग्री, और यहीं से पास हो गई तो zero degree. Angle of incidence normal के साथ मेजर करते हैं ना, तो एंगल जीरो होगा, ध्यान रखना।
भाई अगर यहां पूछे तो समझ में आता है, ये एंगल नहीं पूछा है ना, ये है नॉर्मल। अब इस एंगल को मैं कम करते जाऊं करते जाऊं, और अगर मैं कहूं कि लाइट रे ऐसे जा रही है तो ये ऐसे थोड़ी निकलेगी, तब तो सीधे निकल जाएगी। तो तब एंगल कितना हुआ? 0 डिग्री। तो वैसा ही तो यहां हो रहा है, सीधी निकल गई परपेंडिकुलर, सरफेस के परपेंडिकुलर, तो 0 डिग्री। ठीक है सौरभ, हेलो बेटा, स्वागत है आपका। तो आंसर 0 डिग्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 3 मार्क्स का नेक्स्ट क्वेश्चन है। इट इज डिजायर्ड, मेरा डिजायर है कि मैं क्या करूं, मैं एक इरेक्ट इमेज, किसका, किसी ऑब्जेक्ट का इरेक्ट इमेज ऑब्टेंड करूं, किसकी मदद से? कॉन्केव मिरर की मदद से, जिसकी फोकल लेंथ कितना है, 12 सेंटीमीटर। ठीक है, तो what should be the range of the object distance in above case. तो इस क्वेश्चन का पहले पार्ट का आंसर आप लोगों से मुझे चाहिए। देखते हैं चालान कटता है या नहीं कटता है, बताओ क्या होगा आंसर। मेरी इच्छा है कि कॉन्केव मिरर के सामने मैं ऑब्जेक्ट को रखूं और मुझे कैसी इमेज मिले, मुझे वर्चुअल और इरेक्ट इमेज मिले। तो मुझे ऑब्जेक्ट को कहां रखना पड़ेगा? पहले पार्ट में ये पूछा है, what will be the range of object distance between focus and pole. Afan Ahmed ने आंसर दिया है और बिल्कुल सही दिया है। अभी मैंने पढ़ाया था, अभी मैंने पढ़ाया था कि कॉन्केव मिरर वैसे तो रियल और inverted mirror, sorry, concave mirror वैसे तो रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है, वर्चुअल और इरेक्ट इमेज तभी बनाता है जब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो, पोल और फोकस के बीच में। तो अगर मुझे इरेक्ट इमेज चाहिए बाय यूजिंग कॉन्केव मिरर, तो मुझे ऑब्जेक्ट कहाँ रखना पड़ेगा, पोल और फोकस के बीच में। तो पहले पार्ट का आंसर क्या है? पहले पार्ट का आंसर है बिटवीन पोल एंड फोकस। ये देखो पोल, ये देखो फोकस, ये देखो कॉन्केव मिरर। तो मुझे ऑब्जेक्ट इन दोनों के बीच में कहीं रखना पड़ेगा, तब मुझे वर्चुअल इमेज मिलेगी। तो पहले पार्ट का आंसर तो आपको मिल गया, object should be placed between pole and focus, बिल्कुल सही। ये देखो वर्चुअल इमेज दिख रही है। अब चाहे मैं यहां रख दूं, चाहे मैं यहां रख दूं, चाहे मैं इधर रख दूं, लेकिन पोल और फोकस के बीच में रखना है। सिर्फ यही एक केस है जब कॉन्केव मिरर वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है। तो पहले पार्ट का आंसर आ गया। चालान कटा किसी का? हाँ, ऑब्जेक्ट लार्जर होगा, साइज में बड़ा होगा, वर्चुअल होगा, इरेक्ट होगा और मिरर के पीछे होगा, बिहाइंड द मिरर। इमेज कहाँ है? बिहाइंड द मिरर। ठीक है, चलो अब आते हैं सेकंड पार्ट।
Will the image be smaller or larger than the object? Draw a ray diagram to show the formation of image in this case. अब क्वेश्चन ये पूछा है कि जो इमेज है वो बड़ा होगा कि छोटा होगा, स्मॉलर कि लार्जर? तो क्या लग रहा है, इमेज लार्जर होगा। तो ये तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं, आपका सेकंड पार्ट का भी आंसर आ गया कि image will be larger in size than object. ठीक है, अब आपको ये रे डायग्राम बनाना पड़ेगा। तो ये वाला रे डायग्राम आपको बनाना होगा। आपको यहां से एक रे ऐसे ले जाकर वापस लाना पड़ेगा, एक रे पोल से ऐसे दिखाना पड़ेगा। तो इन दोनों को पीछे बढ़ाने पर ये आपको वर्चुअल इमेज मिल रही है। ये रे डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा, ये वाला रे डायग्राम ड्रॉ करना होगा, तभी नंबर मिलेगा। ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अब आ जाते हैं तीसरे पार्ट पे। तीसरा पार्ट में क्या पूछा है? तीसरा पार्ट ये है ना, चलो आपके ध्यान देते हैं इस पे। Where will be the image of this object be if it is placed 24 centimeter in front of the mirror? मतलब where will be the image of object if it is placed 24 centimeter in front of mirror? यानी अगर ऑब्जेक्ट को कॉन्केव मिरर के सामने 24 सेंटीमीटर दूर रख दें तो इमेज कहाँ बनेगा? तो आपको ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस दे गई, फोकल लेंथ पता है और इमेज की डिस्टेंस निकालना है। अब आप ये देखो, फोकल लेंथ कितना है 12 और 12 का डबल 24। फोकल लेंथ का डबल क्या होता है, कितनी दूरी हो जाती है, कौन सा पॉइंट, सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो इसका मतलब ये कह रहा है कि आपने ऑब्जेक्ट को कहां रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। 24, क्योंकि फोकल लेंथ 12 दिया है, मतलब इस समय क्या है, फोकस, फोकस और पोल के बीच की डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहते हैं, वो 12 सेंटीमीटर, और उसका डबल मतलब पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर, बीच में आ गया फोकस, ये 12 ये 12। तो अगर ऑब्जेक्ट चौदह चौबीस सेंटीमीटर दूर है, मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, तो इमेज भी कहाँ बनेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा इमेज कहाँ बनेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। कैसा बनेगा बताइए, रियल और इन्वर्टेड बनेगा और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगा। ठीक है, समझ में आ गई बात।
आगे चलें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, आप लोगों ने बात को पकड़ ली, ये बात बहुत अच्छी है। हाँ चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वन मार्क्स का अगला क्वेश्चन है, ninth question. On entering in a medium from air the speed of light becomes half of its value in air. Find the refractive index of that medium with respect to air. Air से लाइट किसी मीडियम में जा रही है, तो जो स्पीड लाइट की एयर में थी, मीडियम में जाने के बाद उस लाइट की स्पीड उसकी हाफ हो गई, जो एयर में थी उसकी हाफ हो गई। तो उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताना है। अब इसका डायग्राम बनाओ और बताओ क्या होगा आंसर। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। लल्लू, हाँ सेम साइज मिलेगा। कनक कुमारी बहुत बढ़िया। शुभम, परमानंद मौर्य, समरीन जबीन, ज्योति कुमारी, रमेश यादव, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछा है तो डायग्राम बनाओ, ठीक है। ये था एयर और ये था मीडियम। तो एयर में लाइट की स्पीड कितनी होती है? सी। और मीडियम में क्या दिया है? मीडियम में लाइट की स्पीड क्या हो जाती है? हाफ, यानी सी बाई टू, ठीक है। तो अगर एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है तो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा, यानी एन निकालना है। तो एन का फॉर्मूला निकालो, क्या होगा? N medium with respect to air, यानी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर के रेस्पेक्ट में है, तो एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया। तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा सी अपॉन we, होगा कि नहीं? अब यहाँ जो v है वो उसकी वैल्यू दे रखा है c by two, तो c और मीडियम में जो वेलोसिटी है वो दे रखा है c by two, तो यहाँ आंसर क्या आ जाएगा? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आगा आ जाएगा टू। तो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? टू है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की कोई यूनिट नहीं होती, ध्यान रखना। हाँ हाँ बिल्कुल, आप लोगों को हैप्पी छठ पूजा, छठ की बहुत बहुत बधाइयाँ आप सभी को, ठीक है। अगर आपके यहाँ मनाया जाता है तो अच्छे से मनाइए, ठीक है। मेरे घर तो मनाया जाता है, तो मैं तो सभी को शुभकामनाएं दूंगा कि आप लोग बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करो, ठीक है। यूनिटलेस क्वांटिटी होती है, बिल्कुल। चलो आज के सेशन के आखिरी क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। The image of an object formed by a mirror is real, inverted and is of magnification minus one. एक मिरर है जो ऑब्जेक्ट की कैसी इमेज बना रहा है? रियल, इन्वर्टेड और कितने मैग्निफिकेशन का? माइनस वन मैग्निफिकेशन का।
तो if the image is at the distance of 30 centimetre from the mirror, where is the object placed? तो अगर इमेज 30 सेंटीमीटर दूर है मिरर से तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस निकालना है आपको। दो पार्ट है इसमें, एक यहां तक, बाकी इसके आगे का पार्ट। तो ये बताओ सबसे पहले कि अगर वो मिरर है और वो मिरर रियल और इन्वर्टेड इमेज बना रहा है तो वो मिरर कौन सा है? कॉनकेव मिरर। बिल्कुल सही, अनुराग कुमार ने बिल्कुल सही कहा है। अगर मिरर रियल इन्वर्टेड इमेज बना रहा है तो ये कंफर्म है कि वो कॉनकेव मिरर है, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है। Concave mirror real inverted image बनाता है, लेकिन सिर्फ एक केस में concave mirror virtual erect image बनाता है। ठीक है, तो अगर रियल इन्वर्टेड है तो पक्का वो मिरर कौन सा है? कॉनकेव है। ठीक है, और कॉनकेव मिरर है और मैग्निफिकेशन क्या है? माइनस वन। तो हमसे ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस पूछा है, तो मैग्निफिकेशन वन का मतलब क्या है पहले इसको समझो। मैग्निफिकेशन माइनस वन का मतलब क्या है? माइनस ये दिखा रहा है कि इमेज क्या है, रियल और इन्वर्टेड। और वन क्या बता रहा है? वन इस बात को बता रहा है कि जो height of height of image है वो बराबर है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट के, है ना? बात समझ में आई? ठीक है, इसको मैं फिर से लिख देता हूं। ये समझना बहुत जरूरी है। मैग्निफिकेशन की वैल्यू माइनस में मतलब इमेज क्या बन रहा है? रियल इन्वर्टेड। और इसका मैग्नीट्यूड, ये तो साइन हो गया, मैग्नीट्यूड वन है, इसका मतलब इमेज और ऑब्जेक्ट की हाइट बराबर है। तो इसका मतलब ऐसा कब होता है कॉनकेव मिरर में कि ऑब्जेक्ट और इमेज की हाइट बराबर हो जाए? जब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हो? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। तो इमेज भी कहाँ बनती है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। तो मुझसे यह पूछा था कि वेयर द ऑब्जेक्ट प्लेस्ड, तो object is placed at centre of curvature, is placed at centre of curvature that is 30 centimeter in front of mirror, in front of mirror.
है ना। मतलब ऐसा केस है, ऐसा केस है, ये हो गया पोल, ये हो गया फोकस, ये हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो ऑब्जेक्ट यहाँ है तो इमेज भी यहाँ है। इमेज की डिस्टेंस 30 सेंटीमीटर और ऑब्जेक्ट की भी डिस्टेंस 30 सेंटीमीटर, है ना। बात समझ में आ गई। अब दूसरा part, find the position of the image if the object is now moved to 20 centimetre towards the mirror. अगर इस ऑब्जेक्ट को अगर हम 20 सेंटीमीटर आगे बढ़ा दें तो अब इमेज की डिस्टेंस निकालनी है, ये आपको बताना है। सेकंड पार्ट, तो अब इसका रे डायग्राम बनाना पड़ेगा, बनाओ, निकालो और बताओ क्या होगा आंसर। अगर ऑब्जेक्ट को हम 20 सेंटीमीटर टुवर्ड्स मिरर मूव कर दें तो अभी ऑब्जेक्ट कितना है, 30 सेंटीमीटर दूर, इसको 20 सेंटीमीटर दूर कर देते हैं, मिरर के तरफ 20 सेंटीमीटर दूर कर दें। मिरर से 20 सेंटीमीटर नहीं, मिरर के तरफ 20 सेंटीमीटर आगे बढ़ा देते हैं, तो डिस्टेंस मिरर से क्या हो जाएगी ऑब्जेक्ट की, 10 सेंटीमीटर, है ना। तो अब इसका रे डायग्राम बनेगा, कुछ ऐसा बनेगा कि ये है आपका कॉन्केव मिरर, ठीक है, और ये है आपका फोकस, ये है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, और हमने ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर से 20 सेंटीमीटर आगे बढ़ा दिया, मतलब कि उसे कहाँ रख दिया, उसे यहाँ रख दिया, क्योंकि ये डिस्टेंस हो जाएगी 10, क्योंकि ये पूरी कितनी थी 30, तो अगर ये पूरा 30 है तो 10, 20 आगे बढ़ा दिया, मतलब बचा कितने, 10 सेंटीमीटर, है ना, ठीक है। अच्छा, अगर आपका पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी जो डबल ऑफ फोकल लेंथ है वो आपका 30 है, तो फोकल लेंथ क्या होगा, फोकल लेंथ होगा 15, और कॉन्केव मिरर है तो कॉन्केव मिरर है तो फोकल लेंथ माइनस होगा। तो आपके पास फोकल लेंथ है, यू कितना है, माइनस टेन सेंटीमीटर, तो इमेज नहीं निकाल लेंगे, बिल्कुल निकाल लेंगे। तो आपको क्या लगाना है, मिरर फॉर्मूला लगाना है।
ठीक है, बात समझ में आई? 20 सेंटीमीटर आगे खिसका दिया तो अब ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? 10 सेंटीमीटर पोल से। और हमको ये दिया है कि ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे था तो वो डिस्टेंस 30 थी, तो ये, ये फोकल लेंथ, ये फोकल लेंथ, तो फोकल लेंथ का डबल कर दें तो 30 सेंटीमीटर, तो फोकल लेंथ कितना आएगा? 15 सेंटीमीटर। तो फोकल लेंथ भी माइनस में आएगा क्योंकि कॉन्केव मिरर है, और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस माइनस में क्योंकि आप किधर मेजर करोगे, लेफ्ट साइड मेजर कर रहे हो ना, पोल से आपको लेफ्ट साइड मेजर करना है, तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस भी माइनस में। अब इमेज की डिस्टेंस निकालना है, फॉर्मूले में रख दो, तो मेरा फॉर्मूला क्या होता है, one by V plus one by U equal to one by F. तो वन बाई वी, वी कितना है, वी तो निकालना है, you minus में है तो ये हो जाएगा माइनस वन बाई टेन, ये हो जाएगा minus fifteen. One by V equal to हो जाएगा minus one by fifteen plus one by ten. ठीक है, तो one by V equal to पंद्रह और दस, पंद्रह और दस का कितना होगा, टू फाइव ज़ा टेन, थ्री फाइव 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 वन वन, थर्टी। तो फिफ्टीन टू जाए माइनस टू, ये प्लस थ्री, ये हो जाएगा प्लस, है ना, क्लियर क्लियर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका v equal to plus thirty centimetre. तो प्लस क्या बता रहा है, प्लस ये बता रहा है कि जो इमेज बनेगी वो किधर बनेगी, इमेज कहीं ऐसे बनेगी, यहां कितने दूरी पे, 30 सेंटीमीटर पे, है ना, क्लियर। तो आपको डिस्टेंस मिल गई किसकी, इमेज की। और क्या पूछा था, what is the nature of image, position तो मिल गया प्लस थर्टी सेंटीमीटर। अब इमेज का नेचर बताना है, तो नेचर कैसे बताते हैं, नेचर बताते हैं मैग्निफिकेशन से। तो m क्या वैल्यू होता है, minus v by u, minus v कितना है प्लस में, प्लस थर्टी, और u कितना है माइनस, माइनस कितना टेन, तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा थ्री। तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है, मतलब इमेज का नेचर क्या है, वर्चुअल एंड इरेक्ट। और ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में, और ये सेंटीमीटर नहीं होगा, ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में तीन गुणा, तीन गुना बड़ा यानी थ्री टाइम्स लार्जर इमेज मिलेगी, वर्चुअल मिलेगी क्योंकि प्लस साइन है, और किधर मिलेगी, मिरर के पीछे, है ना।
बात समझ में आ गई? तो ऑब्जेक्ट की पोजीशन तो हम यहां से बता देंगे फॉर्मूले से, लेकिन ऑब्जेक्ट का जो इमेज का या ऑब्जेक्ट का जो नेचर होता है ना, इमेज की नेचर कि वो वर्चुअल है कि इरेक्ट है, वो हम एम की साइन, मैग्निफिकेशन के जो साइन होता है उससे बताते हैं। ठीक है, तो ये था आज का सेशन। I hope कि ये सेशन आपको काफी इंटरेस्टिंग लगा होगा। अब ऐसा ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन मैं लाता रहूंगा, लेकिन आपको कनेक्ट रहना है Adda247 class 9 and 10 YouTube channel पे। मैं राघवेंद्र सिंह डेली शाम को 5 बजे आपके लिए सेशन साइंस का लाऊंगा और Preparation कराऊंगा। तो आज के सेशन के लिए इतना ही। Hello NDA champions, hello champions, welcome back on Adda247 class 9 and 10 YouTube channel. तो Adda247 class 9 and 10 YouTube channel पे आप सभी class 10 के बच्चों का स्वागत करता हूं। मैं राघवेंद्र सिंह आज लेकर आया हूं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की अगली सीरीज, जिसमें मैं आज electricity Chapter के क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड का कराया, लाइट का कराया और कल संडे को मैंने डाउट क्लियर किया। तो आप मेरे डेली सेशन देखा करो, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, डाउट क्लियर करने में फायदा होगा, न्यूमेरिकल आसानी से बनेंगे, कैसे क्वेश्चन पूछा, पूछता है सीबीएसई वो क्लियर हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको अंडरस्टूड करनी है। तो सेशन में आइए, 5 बजे डेली सेशन होता है, तो अभी 5 बज चुके हैं, सेशन स्टार्ट करते हैं। तो अनुज हेलो बेटा, I S Raj hello, Yaduvanshi hello, सभी बच्चों का स्वागत है। जानकी गुप्ता हेलो, नटखट <laughs> क्या नाम है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, स्वागत है। तो सर Chapter 11 के लिए भी कुछ, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उसके लिए भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेकर आऊंगा, है ना, बिल्कुल। तो स्टार्ट करें, आप लोग रेडी हो? तैयार हो जाओ, क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, पेन पेपर लेके बैठ जाओ, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, सॉल्व करो, आंसर लाइव चैट में बताना और फिर मैं उसको सॉल्व करके दिखाऊंगा और फिर देखते हैं किसका चालान कटा कि नहीं कटा, है ना। तो चालान कटना है तो उससे बचो, है ना, चालान कटना मतलब नंबर कटना। बात समझ में आ गई? Good evening Sunita, Divya hello बेटा, अमित यादव हेलो, चलो हेलो, सभी बच्चों का स्वागत है। साजिद अंसारी हेलो, सृष्टि हेलो। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ये सीबीएसई 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसको क्वेश्चन को सॉल्व करो, देखो कि आपको क्या ये क्वेश्चन बन रहा है आपसे, क्या आपका चालान कट रहा है कि नहीं कटा। नहीं कटा तो बहुत बढ़िया बात है, क्वेश्चन बनना चाहिए। कंसेप्ट मैंने पूरा पढ़ा दिया है, Chapter पूरा पढ़ा दिया है, तो अब आपसे क्वेश्चन बनना चाहिए। फटाफट बनाओ, फटाफट बनाओ।
साजद अंसारी कह रहे हैं सर हो गया। अनुष्का सिंह हेलो बेटा, साक्षी यादव हेलो। क्या दिया है क्वेश्चन में? In an electric circuit two resistors of 12 ohm each are joined in parallel to a 6 volt battery, find the current drawn from the battery. तो बैटरी कितना करंट ड्रॉन कर रही है, यानी बैटरी से कितना करंट निकल रहा है, ये आपको बना निकालना है, कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहला काम क्या करोगे? What is the first thing you will do? पहला काम है आपका डायग्राम बनाओ। सर्किट डायग्राम बनाओगे तो अपने आप क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। साजिद अंसारी ने आंसर बता दिया है, देखते हैं उनका आंसर सही है कि गलत है। आंसर बता के डिलीट भी कर दिया। यदुवंशी ने आंसर बता दिया है, सपना का आंसर आ चुका है। तो सबसे पहले आप डायग्राम बनाओ। डायग्राम बनाया जाए, डायग्राम बनाया जाए। आप लोगों ने डायग्राम बना लिया? बेटा डायग्राम बनाना बहुत जरूरी है, बोर्ड एग्जाम में नंबर देगा एग्जामिनर, तभी स्टेप के भी तो नंबर होते हैं। तो अगर ये दो नंबर का क्वेश्चन आया है तो एक नंबर डायग्राम बनाने पे और एक नंबर सही आंसर निकालने पे। तो आप डायग्राम बनाओ और बताओ। तो पहले डायग्राम बनाते हैं। दो रजिस्टर हैं 12 ओम के और पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो एक तो हो गया 12 ओम का ये और एक हो गया ये, ये भी 12 ओम, ये भी 12 ओम है ना। और ये पैरेलल हमें कनेक्टेड है और ये बैटरी के साथ कनेक्टेड है। बैटरी कितने वोल्ट की है? 6 वोल्ट की बैटरी है। तो ये हो गई 6 वोल्ट की बैटरी प्लस माइनस 6 वोल्ट, ठीक है। तो अब मुझे अगर करंट निकालना है तो करंट कौन से फॉर्मूले से निकालूंगा? ओम्स लॉ से निकालूंगा। तो V पता है, R पता है, I निकल जाएगा। लेकिन यहाँ R कौन सा रखोगे, ऊपर वाला, नीचे वाला कि इसका इक्विवेलेंट? तो आपको इक्विवेलेंट रखना पड़ेगा। तो 12 और 12 का इक्विवेलेंट क्या आएगा पैरेलल में, निकाल लो। कैसे निकालेंगे? बहुत आसान है। पैरेलल में हमको पता है वन अपॉन आर इक्विवेलेंट होता है one upon R plus one upon R, यानी one upon twelve plus one upon twelve, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका two upon twelve, two upon twelve यानी वन अपॉन सिक्स। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की वैल्यू वन अपॉन सिक्स है, तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आ गई? 6 ओम। यानी अगर इसी सर्किट डायग्राम को मैं थोड़ा चेंज कर दूं तो मैं 12 और 12 की जगह एक वायर एज्यूम कर सकता हूं कितने ओम के? 6 ओम के। बैटरी है आपका 6 वोल्ट की। तो अब ओम्स लॉ लगा दो, V is equal to I R. V कितना है? V है 6, I निकालना है R equivalent, तो R equivalent कितना है? 6, तो I की वैल्यू कितनी आ गई? 1 एम्पियर। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा 1 एम्पियर। ये रहा आंसर।
किसका किसका सही है और किसका किसका चलान कट गया, अब जरा देख लेते हैं। One ampere is the correct answer. जिन बच्चों ने दो एम्पियर दिया उनका चलान कट चुका है। गाड़ी साइड में ले लो, गाड़ी साइड में ले लो, चलान कट चुका है। बात समझ में आ गई? One ampere is the correct answer. Anuj का आंसर बिल्कुल सही है, गुरमिलन कौर का आंसर बिल्कुल सही है, सृष्टि आपका आंसर भी सही है, साजद अंसारी आपका भी आंसर सही है, अनीता शर्मा आपका भी आंसर सही है। चलान नहीं कटा सर इस बार। <laughs> बहुत बढ़िया, सही है, सही है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जानकी गुप्ता, हाँ हाँ बहुत बढ़िया, क्या बात है। देव खरा, गुड इवनिंग बेटा, देव कैसे हो आप? तो ये रहा पहले क्वेश्चन का आंसर। तो कंसेप्ट पकड़ो, है ना, कंसेप्ट पकड़ो कि हमको क्या कंसेप्ट हमने सीखा है उसको अप्लाई करो। तो बैटरी से कितना करंट निकलेगा? वन एम्पियर का करंट निकलेगा और वही करंट फ्लो होगा, ठीक है, क्लियर? सर टू रेजिस्टर था, हाँ दो रेजिस्टर थे। तो जब आप यहाँ आर की वैल्यू रखोगे तो आपने ये ओम्स लॉ पूरे पे लगाया ना, तो आर की वैल्यू फिर इन दोनों में कौन सा रखोगे? अरे इन दोनों का कंबाइंड वैल्यू रखोगे। इन दोनों का कंबाइंड वैल्यू कितना आया? सिक्स के बराबर आया। पैरेलल से हमने सॉल्व कर लिया, तो आपको सिक्स रखना है। इजी था ना? बिल्कुल। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बताओ, क्वेश्चन लंबा है, इसके चार पार्ट हैं, A B C D. Diagram दिया है। सबसे पहले ए पार्ट का आंसर बताओ। पहले हम ए पार्ट सॉल्व करेंगे, है ना, ए पार्ट पहले सॉल्व करेंगे। क्या दिया हमको? अच्छा सर्किट डायग्राम दिया है, ध्यान से देखो, सर्किट डायग्राम दिख रहा है कि नहीं? सिक्स वोल्ट की बैटरी है, ठीक है, यहां फोर ओम का रेजिस्टर है, यहां लैंप है, यहां एमीटर है और यहां की है। An electric lamp of resistance 20 ohm and a conductor of resistance 4 ohm. तो कंडक्टर का रेजिस्टेंस तो 4 ओम दे रखा है, लैंप का कितना दिया है? 20 ओम दिया है। क्लियर? तो ये चीज ध्यान देने वाली बात है। अब आपको टोटल रेजिस्टेंस पूछा है, तो पहला पार्ट तो बहुत आसान है ना। अरे ये 20 और ये 4 और ये दोनों किसमें? सीरीज में। तो सर्किट में ये दोनों लैंप और जो रजिस्टर है वो सीरीज में, तो जो आर टोटल रेजिस्टेंस होगा, टोटल रेजिस्टेंस वो क्या हो जाएगा?
R one plus R two क्योंकि सीरीज में है, तो इसका मतलब फोर ओम प्लस ट्वेंटी ओम और ये आंसर आएगा ट्वेंटी फोर ओम। ए पार्ट का आंसर है ट्वेंटी फोर ओम। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अब आपको बी पार्ट सॉल्व करना है, ठीक है। तो बी पार्ट हम यहां सॉल्व करेंगे। अब आपको बी पार्ट सॉल्व करना है, करंट थ्रू द सर्किट। आपको सर्किट से करंट निकालना है। बताओ, आपको टोटल रेजिस्टेंस पता चल गया, टोटल पोटेंशियल दिया हुआ है सिक्स वोल्ट, तो करंट नहीं निकाल लोगे? निकाल लोगे। कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करके? ओम्स लॉ अप्लाई करके। तो लगाओ ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ क्या होता है? V equal to I R. V कितना है? सिक्स, आई निकालना है और आर कितना है? आर आपने निकाला ट्वेंटी फोर, तो ये आर आपका यहां रख दोगे तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी? सिक्स बाई ट्वेंटी फोर, है ना। तो ये हो जाएगा कितना? वन बाई फोर, और वन बाई फोर मतलब पॉइंट जाएगा जीरो, फोर टू जा एट और टू जीरो फोर फाइव जा ट्वेंटी, पॉइंट टू फाइव एम्पियर। ये आपका आंसर है सेकंड पार्ट का। बिल्कुल सही, point two five, point two five, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। तो बी पार्ट का आंसर आ गया। तो हमने ए पार्ट सॉल्व कर लिया, बी पार्ट सॉल्व कर लिया। अब बारी है सी पार्ट की। सीबीएसई 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है और कितना बेसिक है देख लो। अब सी पार्ट चाहिए। सी पार्ट क्या है? Potential difference across electric lamp and across conductor, ठीक है। तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के अक्रॉस चाहिए। ये है आपका कंडक्टर, तो इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, डेल्टा we, ये भी निकालना है। और ये जो लैंप है इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है ये भी निकालना है। तो आप पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकालोगे बताओ? अनुज का तो आंसर आ गया। देखो बहुत सिंपल है, एक चीज तो ये कंसेप्ट क्लियर है ना कि ये जो करंट है पॉइंट टू फाइव एम्पियर, ये करंट कहां से निकलेगा? ये करंट निकलेगा बैटरी से। और ये पॉइंट टू फाइव करंट फोर ओम में भी जाएगा और ट्वेंटी ओम में भी जाएगा, है ना। तो जरा यहां देखो डायग्राम, फिर से जरा सी वाला पार्ट का हम डायग्राम बनाते हैं। तो अगर फोर ओम में देखें कितना करंट जा रहा है, करंट जा रहा है पॉइंट टू फाइव, है ना। तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो वी कैसे निकालेंगे, ओम्स लॉ से निकालेंगे ना, I R. तो आई कितना है, इस 4 ओम में कितना करंट जा रहा है, 0.25, और आर कितना है 4, तो 24, 25 4 जा कितना होता है, 100 होता है, और ये दो पॉइंट के बाद डेसिमल है तो ये कितना आ जाएगा, 1 वोल्ट आ जाएगा। ठीक है, तो 4 ओम के क्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, 1 वोल्ट है। ठीक है, कंडक्टर के क्रॉस कितना है, 1 वोल्ट। ठीक है, तो हमने सी का सेकंड पार्ट तो निकाल लिया। सी का कौन सा सेकंड पार्ट, सी का फर्स्ट पार्ट भी निकाल लेते हैं। फर्स्ट पार्ट क्या पूछा है कि पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस लैंप, तो लैंप दिया है, ठीक है, ये है लैंप, इसका रेजिस्टेंस कितना है 20 ओम, और इसमें भी करंट कितना जा रहा है 0.25। क्यों सर? क्योंकि कंडक्टर और लैंप दोनों सीरीज में हैं तो दोनों में सेम करंट फ्लो होगा, सेम अमाउंट, क्योंकि सीरीज में जब रजिस्टर कनेक्टेड होते हैं तो उनमें करंट की वैल्यू सेम होती है। तो यहाँ भी 0.25 एम्पियर करंट फ्लो होगा। तो पोटेंशियल कैसे निकालेंगे, ओम्स लॉ से, V equal to I R. I कितना है 0.25 और आर कितना है 20, और ये हो जाएगा आपका 5 वोल्ट। ये कितना आ जाएगा 5 वोल्ट। तो लैंप के अक्रॉस कितना है 5 वोल्ट, और ये 5 और 1 मिलकर कितना हो जाएगा, बैटरी के बराबर हो जाएगा 6। तो हम, हमारा आंसर सही है, हमने क्रॉस चेक भी कर लिया, हमने क्रॉस चेक भी कर लिया क्योंकि यहाँ बैटरी का पोटेंशियल 6 है, तो इन सभी के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो मिलाकर 6 होना चाहिए। तो यहाँ 1 वोल्ट, यहाँ 5 वोल्ट मिलाकर 6 वोल्ट हो गया। तो हमारा सी पार्ट का भी आंसर आ गया। तो सी के पहले पार्ट यानी लैंप के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 5 वोल्ट, और कंडक्टर यानी ये रजिस्टर के क्रॉस कितना है 1 वोल्ट। ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं ना। तो सी पार्ट हमने सॉल्व कर लिया। अब क्या पूछा है, पावर ऑफ लैंप पूछा है, पावर ऑफ लैंप। तो लैंप का पावर डी, डी पार्ट है, डी पार्ट पूछा हमसे, बताओ क्या होगा आंसर। पावर का फॉर्मूला बस याद होना चाहिए, आंसर आ जाएगा। बस पावर का फॉर्मूला लगा दो, बस लैंप पे लगाना, लैंप पे पूछा है सर। पोटेंशियल और पी में डिफरेंट में अंतर, पोटेंशियल और पी डिफरेंट में अंतर बता दीजिए।
अरे पोटेंशियल मतलब किसी एक पॉइंट का पोटेंशियल पोटेंशियल होता है, लेकिन किसी दो पॉइंट के पोटेंशियल का डिफरेंस निकाले तो वो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, है ना। जैसे मान लो एक पॉइंट का है टेन वोल्ट, दूसरे का है सिक्स वोल्ट, तो टेन और सिक्स पोटेंशियल है, लेकिन इन दो पॉइंट के बीच का डिफरेंस निकालोगे तो टेन माइनस सिक्स करोगे तो फोर निकला, तो वो आपका पोटेंशियल डिफरेंस है। अरे पावर जूल में कैसे आएगा? काफी बच्चे जूल में बता रहे हैं, वॉट में आएगा ना। चलो सॉल्व करते हैं पावर का। अब मैं कौन सा ऑप्शन सॉल्व कर रहा हूं? डी ऑप्शन, एक मिनट, डी सॉल्व कर रहा हूं। पावर लैंप के क्रॉस पूछा है ना, पावर का फॉर्मूला क्या होता है? पावर के बहुत सारे फॉर्मूले हैं, वी आई भी फॉर्मूला है, है ना। तो लैंप के क्रॉस वोल्टेज कितना है? फाइव, और लैंप में करंट कितना जा रहा है? पॉइंट टू फाइव। तो जब इसमें मैं मल्टीप्लाई करूंगा ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव और ये डेसिमल, तो लैंप पे पावर आ जाएगा one point two five watt, one point two five watt. Power का फॉर्मूला वी आई होता है ना, तो पावर किसका पूछा है? लैंप का। तो लैंप का वी और लैंप का आई, तो लैंप का वी कितना है? फाइव, और लैंप में करंट कितना है? पॉइंट टू फाइव, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, वन पॉइंट टू फाइव वॉट आ गया। स्वप्निल पटेल सर ये चैप्टर सर के ऊपर से जा रहा है, तो स्वप्निल पटेल मेरा लेक्चर देखो चैनल पे, प्लेलिस्ट में जाकर electricity पूरा देखो, तब क्लियर हो जाएगा। बेटा इस वीक आ जाएगा, एटीएससी का रिजल्ट इस वीक आ जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हमने पार्ट का आंसर भी सॉल्व कर लिया, तो हमारे सारे आंसर सॉल्व हो गए और ये हमने सीबीएसई के 2019 Board Exam का क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अगर ये क्वेश्चन बन रहा है मतलब आपका इस 2023 में जो Board Exam है वो भी क्वेश्चन बनेंगे, फुल के फुल नंबर आप उठाने वाले हो। हर्षराज सर मैं आपका रिकॉर्डेड वीडियो वॉच कर रहा हूँ due to class in Nishchay batch. Okay बेटा हर्षराज, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया, thank you Sushant Mani, thank you so much. बच्चों मेरा वीडियो ना एक दिन देखने से काम नहीं बनेगा, क्योंकि पहले टॉपिक पढ़ो, अब सीधे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने पे कई बच्चे आ जाते हैं। तो पहले जिन बच्चों को लग रहा है कि क्वेश्चन नहीं बन रहा है, मैंने जो electricity Chapter पढ़ाया है उसका वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाइए, खोजिए, वहां से पढ़िए और फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में सेशन में आइए, लाइव सेशन में क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, देखिए बनेगा, ठीक है।
क्लियर, समझ में आया? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन सीबीएसई 2020 में आया हुआ एक नंबर का क्वेश्चन था, वन मार्क क्वेश्चन था। बताओ क्या होगा आंसर। प्रियांशु इस हफ्ते आ जाएगा, एटीएससी का रिजल्ट इस हफ्ते आ जाएगा। हाँ हाँ, बल्ब में रेजिस्टेंस क्यों नहीं होगा, बल्ब में बिल्कुल रेजिस्टेंस होता है, है ना। चलो, two bulb of 100 watt and 40 watt are connected in series. The current through 100 watt bulb is 1 ampere, the current through 40 watt bulb will be. बताओ, एक नंबर का क्वेश्चन है, सीबीएसई 2020 में पूछा था। क्या होगा आंसर? दो बल्ब हैं, है ना, दो बल्ब हैं, एक 100 वॉट का और एक 40 वॉट का, ठीक है। 100 वॉट के बल्ब में कितना करंट फ्लो हो रहा है, ये करंट आपको गिवन है, ये जो करंट एंटर कर रहा है वो 1 एम्पियर है, तो 40 वॉट के बल्ब में कितना करंट जाएगा बताओ। बिल्कुल सही, अरे दोनों बल्ब सीरीज में है ना, तो सीरीज में क्या सेम होता है, करंट। तो करंट सेम होता है तो 40 वॉट पे बल्ब में भी क्या जाएगा, सेम करंट फ्लो होगा। सेम करंट मतलब 1 एम्पियर, तो यहाँ हमारा आंसर हो गया 1 एम्पियर। इजी तो था, कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन थोड़ी था। कंसेप्ट यही है कि करंट सीरीज में सेम होता है। हाँ बहुत सही, बहुत बढ़िया। सृष्टि, साहित्य, अनुज, गुरमिलन कौर, दिव्या, साजिद अंसारी, सभी बच्चों का आंसर आया है। आस्था शुक्ला, बहुत बढ़िया, आंसर 1 एम्पियर होगा। ठीक है, बात बनी। ऐसे क्वेश्चन पर देखना है, सिंपल भी आएगा, थोड़ा टफ भी आएगा। टफ तो है नहीं कुछ, बस वो लगता टफ है क्योंकि बन नहीं रहा है, और जिस दिन बनने लगेगा सब आसान लगेगा, है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सीबीएसई 2000, अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है, सीबीएसई 2021 में पूछा है, यानी पिछले साल का, पिछले साल का क्वेश्चन है ये। बताओ क्या होगा answer. Write the mathematical expression for Joule's law of heating, और फिर उस पर क्वेश्चन दिया है। जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका डेरिवेशन मैंने वीडियो अपलोड किया था दिवाली के समय, तो डेरिवेशन भी आ सकता है, तो डेराइव मैंने कर दिया है, डेरिवेशन पूरा वहां से पढ़िए, ठीक है।
बताओ। Write the mathematical expression for Joule's law of heating, और फिर उस पर एक न्यूमेरिकल पूछा है। बहुत बढ़िया, जी हाँ, एक्सप्रेशन तो, एक्सप्रेशन तो बहुत सिंपल है। हमको पता है कि जो किसी वायर में, कंडक्टर में करंट फ्लो होने से जो हीट प्रोड्यूस होती है वो हीट करंट के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और वो हीट रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जब आप इन तीनों को कंबाइन करेंगे तो फॉर्मूला क्या बनेगा, आई स्क्वायर आर टी। तो पहले का तो यही है। सर कल किस टॉपिक पे क्लास होगी, सृष्टि पूछ रही है। कल बेटा मैंने केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन पहला चैप्टर पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का क्लास रखा है, ठीक है ठीक है, ये तो हो गया पहले पार्ट का आंसर। अब आ जाते हैं बी पार्ट पे। बी पार्ट सॉल्व करो और बताओ हीट जनरेटेड क्या होगा, what will be the heat generated. ध्यान से सॉल्व करना, गलत नहीं होना चाहिए। बताइए क्या होगा, क्या होगा हीट जनरेटेड। आपको चार्ज दिया है, आपको पोटेंशियल डिफरेंस दिया, आपको टाइम दिया है, तो बताओ क्या होगा आंसर। देखो इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो, या तो पहले आप आई निकालो, आर निकालो, फिर वैल्यू पुट करो और फिर एच निकालो, सही है, लेकिन वो लेंदी हो जाएगा। मैं एक शॉर्ट तरीका भी अपनाता हूं जिससे भी निकल सकता है। देखो H is equal to I square R T होता है, हाँ होता है सर। अब इसको थोड़ा रीअरेंज कर लो, आई स्क्वायर मतलब दो आई है, I into I into R into T, यही है ना। अब आप ये बताओ I R को मैं और क्या लिख सकता हूं, आई इंटू are. तो हमको पता है कि V is equal to I R होता है ना, तो I into are की जगह मैं V लिख सकता हूं, हाँ सर V लिख सकता हूं। और ये क्या हो जाएगा, ये अब एक्सप्रेशन हो जाएगा V into I into T.
और I into T, तो I का फॉर्मूला होता है Q by T, तो यहां से Q को क्या लिख सकता हूं, I into T, तो I into T की जगह क्या लिख सकता हूं, Q। तो जो H का फॉर्मूला है वो बदल के हो गया मेरा VQ, ये भी सही है। अब मुझे V पता है, Q पता है, डायरेक्ट रख दूं, है ना। तो मैं यहां अगर H is equal to V, V कितना है 40 और Q कितना है, Q है आपका 96,000, इसको मैं रख दूं तो अब इसको सॉल्व करो, आंसर जूल में आएगा। जूल में किलोवाट आवर जिसका है गलत है, तो मैं 40 इंटू 96,000 कर देता हूं, तो ये क्या आएगा, three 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 sorry three eight four एक दो तीन चार, इतना जूल। यानी इसको मैं लिख सकता हूं 3840 किलो जूल। ये आपका आंसर है। क्लियर, समझ में आया? क्लियर है कि नहीं? तो आप इस तरीके से भी इस क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। एक और तरीका था जो मैंने अभी इसके पहले बताया कि आपको Q पता है, आपको टाइम पता है, तो I निकालो। आपको I निकल गया, V पता है तो R निकल जाएगा, और फिर I, R और T की वैल्यू पुट कर दो, H निकल जाएगा। तो उससे भी सॉल्व करोगे यही आंसर आएगा। लेकिन मैंने क्या किया, जो गिवन है उसी के रूप में फॉर्मूले को बदल दिया। तो इस फॉर्मूले को मैंने बदलकर इस फॉर्म में ले आया, क्योंकि मुझे ये चीज गिवन था ना, तो जो चीज गिवन है वही वाला फॉर्मूला आ जाए तो कितनी बढ़िया बात है। क्लियर है अनुज? अरे 3840 किलो जूल होगा, किलो मतलब 1000 होता है, यहां जीरो लगा हुआ है, ठीक है। अंश 384 किलो जूल नहीं होगा। हाँ अनुज कह रहे हैं हाँ सर मैंने वैसे ही निकाला था, लेंदी हो गया। जी हाँ अनुज, वैसे अगर एग्जाम में आप करो तो कोई गलत नहीं है, आपकी मर्जी। एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने के कई तरीके होते हैं, आप उस तरीके से भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं।
ठीक है, क्लियर? चला जाए आगे। तो ये सीबीएसई में पूछा गया है और कमाल की बात है एनसीईआरटी बुक में भी ये क्वेश्चन दिया है, एनसीईआरटी बुक में भी दिया है, तो ध्यान रखो। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सीबीएसई 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है, a VI graph for a nichrome wire is given below, what do you infer for this graph? इस ग्राफ से आप क्या समझ रहे हो, क्या पता चल रहा है आपको? और draw a labelled circuit diagram to obtain such a graph. अब मेरा गारंटी है, चैलेंज है कि ये इस, इस क्वेश्चन का ये दूसरा पार्ट ना बच्चे नहीं बना पाएंगे। देखते हैं, मैं चैलेंज दे रहा हूं। सर आपने electricity Chapter के आपने सारे टॉपिक अलग-अलग वीडियो में रिकॉर्ड किया है, बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो बेटा अलग-अलग नहीं रिकॉर्ड करूंगा, है ना भाई, पहले टॉपिक वाइज पढ़ना होता है ना, और जब एक बार पढ़ लेते हैं तो जब रिवीजन करना होता है तब मैं वन शॉट बनाऊं तो आप देखोगे ना। स्वप्निल पटेल बेटा, तो पहले टॉपिक वाइज पढ़ो, हर Chapter को एक बार में पढ़ने की कोशिश करोगे तो फिर क्लियर नहीं होगा। टॉपिक वाइज पढ़ो। Electricity में पहले करंट पढ़ो, फिर पोटेंशियल समझो, फिर ओम्स लॉ समझो, फिर सिस्टम ऑफ रेजिस्टर्स वो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस समझो, फिर पावर समझो, फिर जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग समझो, तब जाकर Chapter एंड होगा। बताओ स्वप्निल पटेल बेटा, जब जो मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया है उसी हिसाब से पढ़ोगे तो फायदा मिलेगा आपको। एक बार में सोचो कि मैं पूरा Chapter पढ़ूं, यही गलती है आपकी। अब देखो ग्राफ कैसा मिला, तो देखो इस क्वेश्चन के दो पार्ट हैं, इस क्वेश्चन के दो पार्ट हैं, एक यहां से लेकर यहां तक, तो उसका आंसर पहले देखते हैं और फिर दूसरा पार्ट, दूसरा पार्ट में आपको चैलेंज दिया है मैंने, कमाल का क्वेश्चन है, अधिकतर बच्चे यहां ही लटक जाते हैं, कौन सा सर्किट डायग्राम बनाए, तो उस पर डिस्कशन करेंगे। पहले पहले पार्ट को देख लेते हैं। अच्छा ग्राफ कैसा मिला? ग्राफ तो स्ट्रेट लाइन मिलना था, तो अगर ग्राफ स्ट्रेट लाइन है इसका मतलब क्या है? तो ग्राफ के बारे में लिख दो कि graph is straight line passing through, कहां से पास कर रहा है? Passing through origin, ये ग्राफ का नेचर है। और स्ट्रेट लाइन का मतलब ही एक है, स्ट्रेट लाइन तभी आएगा जब एक फिजिकल क्वांटिटी दूसरे फिजिकल क्वांटिटी के साथ डायरेक्ट रिलेशन में हो, है ना। यानी कि यहां से एक साबित हो गया कि एक क्वांटिटी है पोटेंशियल डिफरेंस, दूसरा है करंट। तो यानी कि V is directly proportional to I, ये आपका कंक्लूजन निकल कर आया और इसी को ओम्स लॉ कहते हैं। यही है आपका ओम्स का लॉ कि जितना चेंज पोटेंशियल में करोगे उतना ही चेंज करंट में होगा। यही होता है डायरेक्ट रिलेशन और यही है ओम्स लॉ और यही हम इन्वर्स कर पा रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आते हैं second part, draw a labelled circuit diagram to obtain such a graph. Circuit diagram बनाना है ताकि आपको ये ग्राफ मिले और ये सर्किट डायग्राम एनसीईआरटी की बुक में दिया गया है। बनाओ, पक्का है चलान कटेगा, गारंटी है, चैलेंज है। आंसर लाऊं सामने, कितने बच्चे ड्रॉ कर लिए हैं इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट बहुत कमाल की चीज है और अब आपको समझ में आ जाएगा कि एनसीईआरटी की कितनी वैल्यू है आपके सीबीएसई Board Exam में। एनसीईआरटी की वैल्यू आपको इसी क्वेश्चन से समझ में आ जाएगी कि सीबीएसई 2021 Board Exam में पूछा हुआ क्वेश्चन और यहाँ जो सर्किट डायग्राम आपको ड्रॉ करना था वो सर्किट डायग्राम एनसीईआरटी की बुक में दिया है और बच्चे मिस कर देते हैं, है ना। बच्चे एनसीईआरटी को हल्के में लेते हैं और वहीं नुकसान हो जाता है। ड्रॉ कर लिया, अब देखते हैं चालान कटेगा कि नहीं। कौन सा सर्किट डायग्राम ड्रॉ किया है? अगर आपने ये सर्किट डायग्राम ड्रॉ किया है, देखो एनसीईआरटी का electricity Chapter का फिगर नंबर 12.2, मैं यहां लिख देता हूं, electricity Chapter का फिगर नंबर 12.2 साफ साफ लिखा है electric circuit for studying Ohm's law. Ohm's law को स्टडी करने के लिए जो सर्किट डायग्राम था वो है ये सर्किट डायग्राम, है ना। ये सर्किट डायग्राम बनाना था। देखो इसमें है क्या, बहुत सिंपल सी चीज है। यहां देख लो, यहां देखो एक रजिस्टर है, एक रजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस क्या है, आर, और इस रजिस्टर के क्रॉस क्या लगा दिया गया है, वोल्ट मीटर, ये प्लस ये माइनस, और फिर यहां क्या लगा है, एमीटर, फिर यहां क्या लगा है, क्लोज स्विच की, और फिर यहाँ वायर है, फिर यहाँ कई सारे सेल हैं, एक सेल, दूसरा सेल, तीसरा सेल, चौथा सेल, और ये सेल आकर यहाँ जुड़ा है। अब ये वायर, ये डॉट डॉट लाइन क्या दिखा रहा है कि एक बार वायर को यहाँ जोड़ रहे हैं, एक बार वायर को यहाँ जोड़ रहे हैं, क्योंकि जब वायर यहाँ जोड़ेंगे तो इन चारों सेल का बैटरी कंबाइन हो जाएगा पोटेंशियल। जब यहाँ जोड़ेंगे तो केवल तीन सेल का बैटरी पोटेंशियल कंबाइन होगा, यहाँ जोड़ेंगे केवल दो सेल का, तो मतलब आप पोटेंशियल चेंज कर रहे हो, तो यहाँ एमीटर में करंट की रीडिंग देखोगे। ठीक है, बात क्लियर हुई? जब आप यहाँ कनेक्ट करोगे तो पोटेंशियल चार सेल का मिलाकर होगा। जब आप ये सेल को यहाँ, इस वायर को यहाँ कनेक्ट करोगे तो केवल तीन सेल आएंगे, जब यहाँ कनेक्ट करोगे तो केवल दो सेल आएंगे, मतलब पोटेंशियल चेंज हो रहा है, तो उसी हिसाब से करंट की वैल्यू चेंज होगी और तब वो ग्राफ रीडिंग मिलेगी, उससे ग्राफ बनेगा। तो उस ग्राफ के लिए ये सर्किट डायग्राम बनाना था। चालान नहीं कटा, जिन जिन बच्चों ने चालान नहीं कटा, बहुत बढ़िया बात है, क्या मजे की बात है। अक्सर बच्चे इसमें गलत सर्किट डायग्राम बना देते हैं। ठीक है, तो सर्किट डायग्राम मैं फिर से बता रहा हूं, ऐसे बनाना है। पहले क्या करना, एक रजिस्टर दिखाना, फिर उसके साथ एक वोल्ट मीटर जोड़ देना, फिर उसके साथ सीरीज में एमीटर जोड़ देना, फिर एक स्विच की जोड़ देना, और फिर ये ऐसे ले आना और इसको ले जाना ऊपर, इसके साथ चार बैटरी जोड़ देना, मतलब चार सेल है ना, और इसको लाकर ऐसे, और ये एक बार डॉट डॉट ऐसे दिखा दो, ये ऐसे दिखा दो, ऐसे दिखा दो, ऐसे दिखा दो, करंट का फ्लो ऐसे दिखा दो। हो गया, बात समझ में आई? ठीक है, तो ये डॉट डॉट का मतलब ये है कि एक बार ये जो वायर है यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, तो अलग अलग पॉइंट पे कनेक्ट करने से पोटेंशियल चेंज होगा, और पोटेंशियल चेंज होगा तो करंट की रीडिंग निकलेगी, और फिर उसको आपस में देखा गया ग्राफ बनाकर, तो क्या पाया गया कि वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इसीलिए ग्राफ कैसा मिला, स्ट्रेट लाइन। तो ये वो सर्किट डायग्राम था जो ड्रॉ करना था। ठीक है, तो बच्चा जो सेशन में आएगा उसको पता चलेगा ना कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, क्या बनाना है, एनसीईआरटी में कौन सा डायग्राम इंपॉर्टेंट है। और जब बच्चा सेशन देखेगा ही नहीं तो कैसे उसको पता चलेगा। तो मैं आपसे कहता हूं कि आप आओ, अपने दोस्तों को भी बुलाओ, अरे सबका भला होगा, सबका भला सबकी भलाई, <laughs> है ना। समझ में आया? चलो चार सेल, चार सेल इसलिए, देखो चार सेल इसलिए क्योंकि एनसीईआरटी में दिया है। आप चार की जगह पांच भी बनाओगे तो कोई गलत नहीं है, कुछ गलत नहीं है। तीन भी बताओगे गलत नहीं है। चार मैंने बोला इसलिए बोला क्योंकि एनसीईआरटी में चार बनाया। आप चार ना बना के पांच बना दो, ये तो वंशी है ना। चलो अगला क्वेश्चन सीबीएसई 2021 में पूछा गया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो ये तो सिंपल है, बना लोगे। आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, फटाफट निकालो बिना पेन, मुंह जबानी, मुंह में मन में सोचो और मुंह से आंसर निकल जाएगा। सर थोड़ा जल्दी करा दीजिए, रिया सोनकर बेटा जल्दी कराने के चक्कर में आपको समझ में नहीं आया तो बाकी बच्चे भी तो हैं। एक नहीं बना सकते सृष्टि, एक मत बनाना। एक बच्चे सृष्टि ने पूछा है कि सर इसमें एक बना देंगे तो, एक बनाओगे तो पोटेंशियल चेंज कैसे करोगे? क्योंकि अगर आपने चार बनाए हैं तो आप वायर को अलग-अलग पॉइंट पे, देखो ध्यान से देखो, एक बार आप इस वायर को यहां कनेक्ट कर रहे हो, एक बार यहां कनेक्ट कर रहे हो, एक बार यहां, एक बार यहां, तो पोटेंशियल चेंज हो रहा है। लेकिन अगर एक ही सेल है तो फिर कहां च-, उसको चेंज करोगे? पोटेंशियल चेंज करने की अपॉर्चुनिटी फिर नहीं मिलेगी। और जब पोटेंशियल चेंज नहीं करोगे तो करंट में कितना चेंज हुआ ये कैसे देखोगे? तो एक बनाना गलत है, है ना। तीन चार पांच छह सात कुछ भी बनाओ। चलो आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। बताओ, अच्छा ये दोनों पैरेलल में है ना, तो दस और दस पैरेलल में है तो दस और दस का क्या हो जाएगा बताओ? ये हो गया पांच, दस और दो, दस कितने होते हैं पैरेलल में? पांच हो जाएंगे, और ये पांच, और ये सीरीज में हो गए तो पांच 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 पंद्रह। ये तो हमारा आंसर है। आंसर क्या है? पंद्रह। सिंपल है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, पंद्रह ओम सिंपल है, है ना। अगला question, three resistors R1, R2, R3 are connected in parallel and the combination is connected to a battery, ammeter and a voltmeter and a key. Draw suitable diagram. मतलब आपको सर्किट डायग्राम बनाना है और सर्किट डायग्राम बनाना मैंने सिखाया है, उसमें प्लस माइनस का साइन कैसे लगाते हैं वो भी सिखाया है। तो फटाफट ये सीबीएसई 2021 का क्वेश्चन है, करो सॉल्व, सर्किट डायग्राम बनाओ, पेन पेपर लेके आप बैठ जाओ, बनाओ सर्किट डायग्राम। आपको दो मिनट का समय दिया, दो मिनट बाद मैं आपसे पूछूंगा और फिर मैं ड्रॉ करूंगा।
सर्किट डायग्राम बनाना आना चाहिए, सर्किट डायग्राम बनाना आना चाहिए। अनुज कह रहे हैं ओके सर ड्रॉ कर रहे हैं। सैमसन बीट्स, गुड आफ्टरनून बेटा, I am new subscriber, what are we are doing, what we are doing. बेटा हम लोग class 10 science पढ़ रहे हैं, electricity Chapter के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। डन, रिया सोनकर कह रही हैं डन। फटाफट बताओ किन किन बच्चों ने ड्रॉ कर लिया। एक बच्चा पूछा सर एक सेल बनाए कि दो? अब यहां देखो क्या दिया है, यहां आपको बैटरी बोला है ना, तो बैटरी का मतलब दो या दो से अधिक सेल। तो आपके ऊपर है कि दो बनाओ, तीन बनाओ, चार बनाओ, लेकिन कम से कम कितना, दो सेल, क्योंकि बैटरी का मतलब होता है कॉम्बिनेशन ऑफ सेल। तो कॉम्बिनेशन मतलब भाई या तो एक से ज्यादा, एक से ज्यादा, या तो दो, या तो दो से ज्यादा होंगे। तो दो बनाओ या तीन बनाओ, तो आपके ऊपर है। डन। चलो अब मैं बनाता हूं। थ्री रजिस्टर्स हैं और किसमें कनेक्टेड हैं, पैरेलल में। तो पहले इनको पैरेलल में बना लो, R one, R two, R three बना लिया। ये आर वन, ये are to, ये आर थ्री, ठीक है, क्लियर है। और इसके क्रॉस एक वोल्ट मीटर लगा दो, एक मिनट, इसके क्रॉस एक वोल्ट मीटर लगा दो, है ना। फिर यहां बैटरी लगा दो, तो मैंने दो सेल ले लिया, प्लस माइनस प्लस माइनस। फिर यहां एमीटर लगा दो और स्विच की लगा दो, ये हो गया स्विच की, और ये मेरा प्लस प्लस प्लस, तो इधर प्लस होगा, ये एमीटर, ये माइनस, तो ये बन गया मेरा डन। हाँ, वोल्ट मीटर ऊपर लगाओगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये ध्यान रखना है कि वोल्ट मीटर हमेशा पैरेलल में लगता है, तो रेजिस्टर्स के साथ आपको पैरेलल में जोड़ना है। तो ये देखो मैंने पैरेलल में जोड़ा है, ऊपर जोड़ दो या नीचे जोड़ दो, वो आपकी मर्जी है। और एमीटर को सीरीज में जोड़ा है, प्लस माइनस का ध्यान रखना। इधर बैटरी का प्लस है तो इधर जो भी आएगा, इधर देखो प्लस, इधर प्लस, यहाँ निगेटिव था तो इधर निगेटिव, तो इन सब चीजों का ध्यान रखना है।
बैटरी बनाने में दिक्कत आती है, अरे कोई दिक्कत नहीं। ये क्या है? सेल। अच्छा, बड़ी लाइन छोटी लाइन, बड़ी लाइन का मतलब हाई पोटेंशियल, मतलब वो पॉजिटिव है, छोटी लाइन मतलब लो पोटेंशियल, मतलब वो निगेटिव है। ठीक है, अब इस निगेटिव के साथ अगले सेल का पॉजिटिव जोड़ेंगे तो पॉजिटिव मतलब बड़ी लाइन, फिर छोटी लाइन, फिर बड़ी लाइन, फिर छोटी लाइन, तो ये बन गई बैटरी। कितना सिंपल है, plus minus plus minus. Sir अलग अलग वोल्ट मीटर दे तो अलग अलग क्वेश्चन में दो वोल्ट मीटर दिया हो। अगर वोल्ट मीटर अलग अलग दिया है तो आपको देगा वो उसी हिसाब से बताएगा कि वोल्ट मीटर कहाँ लगाना है। ठीक है सृष्टि, कोई दिक्कत नहीं, क्लियर हो गया। कई बच्चे इसको, अच्छा इसको ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, तो कंफ्यूज मत होना। ठीक है, ये मैंने वोल्ट मीटर लगा दिया और ये मैंने बैटरी लगा दी, मतलब सेल, कॉम्बिनेशन ऑफ सेल। यहां मैंने एमीटर लगा दिया और ये स्विच की, ऐसे भी बना सकते हैं। क्लियर? हेलो दिव्यांशी त्रिपाठी, हेलो बेटा, समझ में आ गई बात? ऐसे भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। R one, R two, R three दिखा दो। ये आर वन है, ये are to है, ये आपका आर थ्री है। ठीक है, डन। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन 2022 में पूछा है, यानी इस साल जो बोर्ड एग्जाम था उसी में पूछा है। A 5 ohm resistor is connected across a battery of 6 volt. Calculate the energy that dissipate as heat in 10 second. तो 10 सेकंड में कितनी एनर्जी डिसिपेट होगी ये बताना है। सर ये कितने नंबर का क्वेश्चन है, पिछला वाला कि ये वाला? आयुष क्वेश्चन नंबर 7 पूछ रहे हो कि 8 पूछ रहे हो? या तो ये सभी 2 नंबर के, नहीं तो 3 नंबर वाले हैं। Is it important question? बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूं जो बोर्ड एग्जाम में, मतलब आप बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, जो पुराने बोर्ड एग्जाम हुए ना इस साल, इसके पहले, इसके पहले, ठीक है, तो फिर इंपॉर्टेंट तो है ही। आ गया दिव्या आंसर।
क्या आपका आंसर आ गया? करूं solve? Sajid Ansari sir PYQ solve हो रहा है सर, बहुत बढ़िया। बताओ आंसर क्या होगा? डायग्राम बनाओ, सबसे पहला काम डायग्राम, डायग्राम बनाओ। अनीता शर्मा ने आंसर बताया है, देखते हैं आंसर सही है कि नहीं। देखो आपको हीट निकालना है ना, energy that dissipate as heat. तो 5 ओम का रजिस्टर है और ये कितने बैटरी के साथ जोड़ा गया है? 6 वोल्ट की बैटरी के साथ जोड़ा गया है। और आपके पास टाइम कितना है? 10 सेकेंड। ठीक है, तो हीट कैसे निकलता है? हीट का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी, है ना। आप पहले आई निकाल लो, आर पता है, टी पता है, तो आई निकालना पड़ेगा। तो आई कैसे निकालोगे? ओम्स लॉ से। V equal to I R. V कितना है? सिक्स, सिक्स वोल्ट है ना। आई निकालना है, आर कितना है? 5 ओम। तो आई की वैल्यू 6/5 एम्पियर। अब ये वैल्यू आप यहां पुट कर सकते हो। तो आई की वैल्यू क्या पुट करूं? 6/5 इंटू 6/5, क्योंकि स्क्वायर है। आर की वैल्यू कितनी? 5, और टाइम की वैल्यू सेकंड में, सेकंड में कितना है? 10। तो ये 5 से 5 कट गया, ये 5 से 2 हो गया, तो ये 6 6 थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स इंटू टू कितना हो जाएगा बताओ? 300 जूल कैसे आएगा? थर्टी सिक्स इंटू टू बहत्तर, सेवेंटी टू जूल आएगा। आप लोगों ने 300 जूल कैसे निकाल लिया? मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा है। आपने six into five into T कर दिया। अरे I R T नहीं होता, आई स्क्वायर होता है। तो आई आपको पता कहाँ है? आपको आई तो निकालना पड़ेगा। सर क्लास कब खत्म होगी? 72 जूल। बात समझ में आई? तो ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक ना करो, खुद सोचो। फॉर्मूला आपको पता था तो फॉर्मूले में वैल्यू तो रखना था। अब आर पता है, टी पता है, टी कितना है? 10 सेकेंड, आर पता है 5 ओम, आई नहीं पता। तो आई का निकालने का तरीका, अरे जब पोटेंशियल दे रखा है, रेजिस्टेंस पता है, तो V equal to I R से आई निकाल लेंगे और वो आई निकाल के यहाँ पुट कर देंगे आई स्क्वायर। तो आई स्क्वायर, तो आई कितना है? 6/5, तो इसका स्क्वायर मतलब 6/5 इंटू 6/5। आर कितना? 5, और टाइम कितना था? 10 सेकेंड। आ गया आंसर।
ठीक है, समझ में आ गया? चलो, तो ये क्वेश्चन था जो मैंने आपको प्रैक्टिस कराया। I hope कि ये आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आपको कॉन्फिडेंस आया होगा, हाँ कहाँ हम गलती कर रहे हैं। तो अपनी गलतियों को भी देखो। मान लो 5 में 3 सही हो गए, ठीक है, लेकिन जो 2 गलत हुए तो क्यों गलत हुए, कहाँ हमसे गलती हुई वो देखो, ताकि अगली बार गलती ना हो। और ऐसे अगर गलतियों को कम करते जाओगे तो एक समय ऐसा आएगा कि आपका हर क्वेश्चन सही बनेगा, 100% मार्क्स आपको मिलेंगे और बोर्ड एग्जाम में आप टॉपर बन जाओगे। ठीक है, एटीएससी का रिजल्ट आ जाएगा बेटा, इसी हफ्ते आ जाएगा। और अभी हम आपके लिए एक और सरप्राइज है, सब्सक्राइबर। जी हाँ, आपका प्यार हमको मिला, सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं और हमने एक लैंडमार्क अचीव किया है, उसका सेलिब्रेशन हम आपके साथ मनाएंगे। तो वो सेलिब्रेशन भी आपके साथ मनाएंगे, उसके लिए भी आप रेडी रहना। ठीक है, तो आज के अंजलि रंजन thank you बेटा। तो आज के सेशन के लिए इतना ही। कल दोबारा से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, लेकिन केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का, है ना। तो चैनल पे सेशन लग जाता है, आप कल सुबह तक चेक कर सकते हो, सेशन आपको दिखता रहेगा और उसको लाइक जरूर कर दो। और मैं चाहूँगा सेशन में आओ और पढ़ के आओ, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो और अपना असेसमेंट करो। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। इसी तरह खुश रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए मेरे बिंदास बच्चों। मैं हमेशा आप लोगों को चैंपियंस कहता हूँ, है ना, क्योंकि आप हो, आप हो। ठीक है, चलो तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, टाटा, बाय बाय।